सेद जफिर इसलाम आपने सब की आरोप सुन लिया है अधिकतर सरकार की ओर उंगली उठाते हैं कि अगर पतिबंद की बात होती है तो क्यों भारतिय जनता पार्टी साल दर साल, महीने दर महीने एक ही चीज को बार-बार रिपीट करती है लेकिन बात कुछ सुलज़ती नहीं है आप कह रहे हैं कि हम चाहरें पुखता हो ताकि उसे ओवर्टर्ण नहीं किया जा सके कभी भी आगे चल कर लेकिन इसमें आपको लगता नहीं कि सरकार की मंचा कहीं कटगरे में आ रही है बिल्कुल नहीं देखे मैंने इसलिए कहा कि इतिहास को भी खंगाल के देख लीजिए पहले भी बैन किया गया है और बैन करने के बाद रहात कोट ने दी है खुछ क्या कुछ कहीं न कहीं कमी रही होगी इसलिए दी गई है हमें पुखते तोर पर जब सारे सब सबूत जितनी भी सबूत उनके लिए चाहिए बेहन करने के लिए चाहिए जो कोट में जरकार होती है वो जब तक नहीं होंगे तब तक आप जाहिरे कोट के तरवादे कर्सेस के तेहत बैंड किया जाएगा और उस पे पुखते तोर से किया जाएगा लेकिन मैं जरा सुन रहा था सभी लोग को मुझे अफसोस हो रहा है कि कॉंग्रेस के परवक्ता अवे दुबे जी के सुनके अवे दुबे जी जरा से भी चिंतित नहीं दिखे उन्हें अभी सत्ता और मलाई में ही इंट्रेस्ट है और उसी की बारे में चिंता कर रहे हैं उन्होंने अभी देखिए का वोला इस सारे चीज जो है राजगीती और सत्ते की लालच में अरे आपको सत्ते के लालच हो सकती है आपको देश से प्यार नहीं हो सकता है आप दोश दिरवियों के सबस्क्रांद चिन्ता ना कि रहा नहीं है हमें थो लग रहा है पहले कि मैं जानता हूँ शृता जी हर शो में ये करते हैं, जब मैं बोलने लगता हूँ तो वे इंट्रोस करते हैं ताकि जन्सा तक आवाज नहीं जाये। आज उन्होंने क्या बात चेह भी आप समझ सकते हैं क्या कहीं चेता भी कि तीन साल पे चेंदर सरकार के पास कोई प्रमाड नहीं है कि वो प्रतिवंदित कर से पैक और सुलाता करता हूं कि दावते इस्लामी का जिक्र भी हुआ ऐसे पैने नहीं कहा यह आप कह रहे हैं देखिए तने यलाल की गटना में जिक्र हुआ आप या जानती दावते इस्लामी करने का कोशिशिश मत किए अपने कहा पूरी जन्वरी बोगार वारुष वो सुमूतों के साथ जो है सवाइदा जी इससे फिर कोई बात नहीं समझ पाएगा कोई फाइदा नहीं है आप एक लाइन में अपनी बात रखिए और उसके बात बीज में नहीं बोलिएगा उसके आंग में बोलेगा आप कहरें वो गलत बोल रहे हैं, आपने अपनी बात रख दिए, बिल्कुल मैंने कहा कि मुझे ठेकरा फोड़ने से पहले अपने गरीबा में जाकिये, कॉंग्रेस के इतियास खंगाली है, तो आपको पता चलेगा, कि आपने ऐसे संगटोने के खिलाफ कभी कारवाई नहीं जो कारवाई कर रही है, कारवाई चल रही है, अब उनको बुलने दीजे, अब एक अंबीर बात कहता हूँ, अभी राजस्थान में कहा NIA ने कि दावते इस्लामी का हाथ है, कनया लाल जी की हत्या के पीछे, मैं एक अंबीर बात बताता हूँ, जन्वरी 2022 में, हु बहु इ इसी तरीके से एमदाबाद में किशन भारवाड की हत्या की, जानते वहाँ पर NIA को केस भी नहीं सोपा क्योंकि भारती जन्ता पार्टी की सरकार है, और वहाँ पर 2000 दान फात्र दावते इस्लामी के पकड़े गए हैं, वहाँ पर भी हत्या में दावते इस्लामी का हाथ थ किया, कमलेश तिवारी की जब हत्या उत्तर प्रदेश में हुई भाजपा के शासन में, तो भाजपा के सांसर ट्वीट करते रहे कि NIA को जात सोपी है, यह अंतर अब लियाज अटारी जो आतंक वादी जिसने खनेया लाल जी की हत्या की वह भारती दंता पार्टी का कारिक आदमी निकला, तारीक एहमद मीर भाजपा के का विधान सभा चुनाओ लड़ा, उसका आप अगर इमेल आईडी देखेंगे तो bjp.tarik.123 उसका इमेल आईडी है, वो आतंकियों को हत्यार सप्लाई करने के आरोप में पाकिस्तान से ड्रोन से हत्यार आते थे और वो सप् अजर मसूत का शागीर, उस से फुला फारूप को भारती दंता पार्टी ने वार नंबर 33 से टिकिट दिया. ठीक है, इसका जवाब ले लेते हैं जल्दी से, जी, जफर इसलाम की. अलो, क्या सुन पा रहे हैं आप कुझे? आपके आरोपों पर, गंबीर आरोप आपने लगाए हैं. जी कि लोगों से, नहीं लोगों के साथ फोटो किचाता है, उसका मत्नά पर्टी में हैं. लोगों के साथ बहुत लोग फोटो खिचवाते हैं. कोई पर्मान पत्र के साथ नहीं फोटो खिचवाते हैं आप भी खिचवाते हैं हम भी खिचवाते हैं सभी लोग खिचवाते हैं कोई इससे यह नहीं कह सकता है कि वो पार्टी के साथ है या किसी व्यक्ति के साथ है लेकिन अरे आपके तो आपके तो आपको पता है ना आपक का काम किया आज देखे सोनिया गांदी जी के इशारे पर अहमद पटेल जी ने क्या का किया किस तरह की दंदी राजीती की आज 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 को पता चला कि नहीं यह सब यही काले कार्टूथ करते हैं है